आपको 2024 का लोकसभा चुनाव याद होगा, कुछ बयान याद होंगे, कुछ दावे याद होंगे। कुछ बयान आपको याद करवा देते हैं प्रधानमंत्री modi के, जो उन्होंने कहा था कि india गठबंधन वाले आपका मंगलसूत्र ले जाएंगे, आपकी भैंस छुड़ा ले जाएंगे। इस तरीके के बयान लोकसभा चुनाव में 2024 में आपने देखे, सुने और उनकी क्रिया और प्रतिक्रिया आपने समझी। अब वापस से हरियाणा, जम्मू कश्मीर के चुनाव खत्म होने के बाद jharkhand और महाराष्ट्र के लोकसभा चुनाव हैं, तो वापस से ऐसे ही कुछ भाषणों की एंट्री हो गई है। नई बात है, बेटी उठा ले जाएंगे, ये कहा है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने। आदाब, नमस्कार, मैं हूं saurabhshukla, रेड माइक में आपका स्वागत है। क्या आप कभी खाली बैठते होंगे, सोचते होंगे तो आपके दिमाग में एक सवाल होता आता होगा कि जब भी चुनाव आता है तो bjp मुसलमान, इरफान, आलम, घुसपैठिया, बांग्लादेश, ऐसे लफ्जों का प्रयोग क्यों करने लग जाती है? और अब तो बटेंगे तो कटेंगे बहुत तेजी के साथ चल रहा है, काफी popular हो रहा है चुनावों में। तो उधर प्रधानमंत्री modi ने भी jharkhand चुनाव प्रचार में एक नया राग छेड़ दिया है कि बेटी उठा ले जाएंगे। और प्रधानमंत्री के इस बयान पर तो हम चर्चा करेंगे, लेकिन दूसरी तरफ असम के मुख्यमंत्री हैं himanta biswa sarma, जो jharkhand चुनाव के प्रभारी भी हैं, वो भी रोज घुसपैठिया, इरफान, आलम, लूट लेंगे, कब्जा कर लेंगे जैसे लफ्जों का प्रयोग चुनावी कार्यक्रमों में धड़ल्ले के साथ कर रहे हैं। अब तक ये बात लोगों को समझ लेनी चाहिए कि bjp कोई चुनाव बिना मुसलमानों को मुद्दा बनाए नहीं लड़ती है, और लड़ती है तो जीत नहीं पाती, और जीतती है तो मुद्दा बना करके होता है। हम कभी सोचते हैं कि अगर मुसलमान ना होते तो bjp के पास वोट मांगने के लिए कोई मुद्दा ही नहीं बचता, और ये बात पर आप शायद इत्तेफाक रखें हमारी। पर बड़ा सवाल ये है कि ऐसे बयान हर रोज दिए जा रहे हैं, पर चुनाव आयोग ने अपनी आंख, कान, नाक, मुंह सब बंद कर लिए हैं। लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री modi ने कहा था कि congress का मैनिफेस्टो मुस्लिम लीग का मैनिफेस्टो है, rahulgandhi जीतेंगे तो पाकिस्तान में जश्न मनाया जाएगा, india गठबंधन वाले आपका मंगलसूत्र छीन लेंगे। फिर प्रधानमंत्री modi ने कहा कि india गठबंधन वाले आ जाएंगे तो आपकी भैंस खोल ले जाएंगे। ये सारे बयान दिए गए और अब प्रधानमंत्री ने कह दिया कि आपकी बेटी उठा ले जाएंगे। ये बयान प्रधानमंत्री modi ने jharkhand में एक चुनावी रैली में दिया। आइए सुनते हैं कि jharkhand में प्रधानमंत्री modi ने क्या कहा था और उस बयान पर हम आगे चर्चा करेंगे।
आपको जेएमएम, congress, आरजेडी से बहुत सावधान रहना है। जेएमएम congress आरजेडी ने jharkhand की अस्मिता को संकट में डाल दिया है। jharkhand की डेमोग्राफी, यहां की पहचान को बदलने की साजिश हो रही है। इसलिए जेएमएम congress आरजेडी घुसपैठियों का समर्थक गठबंधन का ठप्पा बन गया है, क्योंकि घुसपैठिए इनका सबसे बड़ा वोट बैंक बन गए हैं। जेएमएम और congress मिलकर इन घुसपैठियों के फर्जी कागज बनवा रहे हैं, इनके हर गलत काम का संरक्षण कर, कर रहे हैं। यहां तक कि जब कोर्ट में इनसे पूछा गया तो वहां भी इन्होंने झूठ बोला कि घुसपैठिए हो ही नहीं है। घुसपैठिए आदिवासी बेटियों को निशाने पर ले रहे हैं। झूठ फरेब छल कपट से शादी करके आदिवासियों की जमीन हड़प रहे हैं। ये आपकी रोटी भी छीन रहे हैं, ये आपकी बेटी भी छीन रहे हैं और आपकी माटी को भी हड़प कर रहे हैं। इसलिए आपको रोटी, बेटी और माटी सबकी पुकार को याद रखना है। हमें jharkhand की अस्मिता को बचाना है।
तो आपने प्रधानमंत्री modi को सुना। प्रधानमंत्री modi के इस बयान पर एक्स पर एक प्रतिक्रिया ने हमारा ध्यान जरूर खींचा है। ये पोस्ट एक पब्लिशर हैं, उन्होंने एक्स पर की है और, आ, उन्होंने अपनी इस पोस्ट में कहा है कि वोटों को बांटने के लिए कोई इतना नीचे कैसे जा सकता है। पीएम ने बेटी बचाओ का वादा किया था और अब वो कह रहे हैं कि हमारी बेटियों को मुसलमान उठाकर ले जाएंगे। उठा ले जाएंगे का मतलब क्या है प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री जी, अगर आपकी एक बेटी होती तो आप ये कह भी ना पाते। ये ट्वीट है, ऐसे तमाम जो है पोस्ट सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर आप देख सकते हैं। तो प्रधानमंत्री modi को आपने सुन लिया। अब ये तो प्रधानमंत्री modi कह रहे हैं, पर himanta biswa sharma हर रोज मुसलमानों के नाम पर jharkhand के लोगों को डरा रहे हैं। उनके ये बयान वाकई में डराने वाले हैं कि इतना सब कहने के बाद भी, खुलेआम कहने के बाद भी चुनाव आयोग की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं हुई है। हमें चुनाव आयोग की ये चुप्पी डराती है।
आइए सुनते हैं हेमंत बिस्वा के कुछ सांप्रदायिक बयान और आप खुद सोचिए कि क्या ये बयान आपको स्वीकार हैं, क्या ये बयान भारत के संविधान के अनुसार हैं। जरा himanta biswa sarma के कुछ चुनावी भाषण सुन लीजिए।
हमेशा के लुप्त हो जाएगा, हम हारेगा ना। ये पीताम्बर नीलाम्बर सिद्धू कानू भगवान बिरसा मुंडा का भूमि अरफान इरफान अंसारी आलमगीर आलम लूट लेगा, लूट लेगा ये लोग। हमारा, हमारा बेटियों को लूटा, हमारा जमीन को लूटा, हमारा सरकार को लूटा, हमारा अहंकार को लूटा। हमें आवाज उठाना है, हमें एक होना है। bjp, आजसू, जनता दल, लोक जनशक्ति पार्टी, ये जो nda है ना, ये nda को वोट देके हम jharkhand को एक नया jharkhand बनाना है।
हेमंत बिस्वा के इन बयानों को लेकर के india गठबंधन ने चुनाव आयोग से शिकायत की है, पर चुनाव आयोग ने कोई कार्रवाई तो नहीं की है और अब तक इस पूरे मामले में कोई प्रतिक्रिया भी नहीं दी है। पर घुसपैठिए, बांग्लादेश, इन तमाम मुद्दों पर अपना चुनाव डिफेंड कर रहे jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren ने जरूर एक भाषण दिया है। उस भाषण में उन्होंने क्या कहा, जरा आपको वो भी सुनवा देते हैं।
बड़ा ही अजीबोगरीब बात ये लोग बोलते हैं। अब हिंदू मुस्लिम बांग्लादेशी घुसपैठी की बात करते हैं। मैं इनसे पूछना चाहता हूं, देश के प्रधानमंत्री जी जब शपथ ग्रहण कर रहे थे तो संविधान का किताब अपना माथा में ठोक रहे थे और बोल रहे थे कि ये देश इस देश के संविधान से चलेगा, कायदे कानून से चलेगा, हर वर्ग हर समाज जो संविधान में अधिकार मिला है सबको मिलेगा। मैं ये जानना चाहता हूं कि बांग्लादेश के साथ अंदरे अंदर कोई घुस आप लोग का कोई समझौता है क्या? और आज बांग्लादेश के पूर्व प्रधानमंत्री को आपने यहाँ हेलीकॉप्टर उतारने कैसे दिया और किस आधार पर यहाँ पर आपने उसको शरण दे रखा है, हमको ये बता दीजिए। और बांग्लादेश को jharkhand में आप लोग बिजली पैदा करते हैं और बांग्लादेश को सप्लाई करते हैं और बांग्लादेशी की बात करते हैं। बांग्लादेशी सीमा का सुरक्षा का जिम्मा किसके हाथ में? भारत सरकार के हाथ में, गृह मंत्रालय के हाथ में। राज्य सरकार का कोई बॉर्डर बांग्लादेश से नहीं सकता और बांग्लादेशी का घुसपैठ करते हैं और बांग्लादेश से घुसपैठ करने वाला भारतीय जनता पार्टी शासित राज्यों से घुस के आता है।
खुद बोलते हैं और योजनाबद्ध तरीके से पता नहीं क्या क्या षड्यंत्र रचता है।
बात तो सही है कि एक तरफ आप बांग्लादेश को एक बड़ा मुद्दा बनाए हुए हैं, वहीं दूसरी तरफ jharkhand में बनी बिजली बांग्लादेश को दी जा रही है या बेची जा रही है। ये भी एक सच्चाई है। बांग्लादेश एक बहुत बड़ा मुद्दा jharkhand के चुनाव में बनवा, बना चुकी है और उसको बना भी रही है। अब एक सवाल ये भी है कि हिंदुस्तान और बांग्लादेश की सीमा की निगरानी तो बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स करती है, जो सीधे गृह मंत्री अमित शाह के नीचे है। तो अगर अवैध घुसपैठ हो रही है तो जिम्मेदारी किसकी होनी चाहिए, ये सवाल भी पूछा जा रहा है। खैर, सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ ने साल 2017 में आदेश दिया था कि नेता धर्म, जाति और भाषा के आधार पर वोट मांगे तो उन्हें तुरंत अयोग्य घोषित कर दिया जाए। कोर्ट ने अपने जजमेंट में कहा था कि धर्म के नाम पर वोट मांगना भ्रष्ट आचरण है। सर्वोच्च न्यायालय ने इस मामले में 2017 में जजमेंट दिया था और ये एक बहुत ऐतिहासिक फैसला था और इसमें इस बेंच में 7 सदस्य, अ, बेंच थी और, अ, उन्होंने कहा था कि नेता धर्म, जाति या भाषा के आधार पर वोट हासिल करने का प्रयास करें तो उन्हें चुनाव लड़ने के लिए तुरंत अयोग्य घोषित कर दिया जाए। न्यायालय ने यह भी स्पष्ट किया कि मनुष्य और ईश्वर के बीच संबंध किंचित ही एक व्यक्तिगत राय है और इस तरह की गतिविधियों के प्रति राज्य की कोई निष्ठा नहीं होनी चाहिए। चुनावी प्रक्रिया एक धर्मनिरपेक्ष गतिविधि है, अतः धर्म की इसमें कोई भूमिका नहीं होनी चाहिए। राज्य के साथ धर्म का मिश्रण संवैधानिक रूप से उचित नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में दिए गए अपने जजमेंट में कहा था। प्रधानमंत्री के बेटी उठा लेंगे के बयान पर congress की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने एक्स पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए लिखा है कि वो आपकी बेटी छीन रहे हैं, जिस देश में बेटी को पूजा जाता है वहां ऐसी घटिया बात सिर्फ और सिर्फ वो आदमी बोल सकता है जिसके मन में महिला के लिए रत्ती भर इज्जत नहीं है। उन्होंने आगे बोला कि सोचती थी नरेंद्र modi मंगलसूत्र और मुजरे से ज्यादा नीचे नहीं गिर सकते हैं, लेकिन वो गिर गए। शर्मनाक। ये प्रतिक्रिया सुप्रिया श्रीनेत ने एक्स पर प्रधानमंत्री modi के इस बयान पर दी है। हमें दिल्ली का पिछला विधानसभा चुनाव याद आता है। उस वक्त ऐसे ही कुछ धार्मिक नारे कपिल मिश्रा और उस वक्त केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने दिए थे, लेकिन उस वक्त चुनाव आयोग ने कार्रवाई की थी और उन्हें कुछ दिनों तक प्रचार करने के लिए रोक दिया था, उन पर रोक लगा दी थी। लेकिन अब चुनाव आयोग की तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं किया जा रहा है। लगातार himanta biswa sharma ऐसे बयान दे रहे हैं। अगर आप प्रधानमंत्री modi की बात करें, उनके बयान की बात करें, तो उन्होंने तमाम बातें करी, उन्होंने india गठबंधन को निशाना बनाया, लेकिन उन्होंने अपने बयान में एक बार भी hemant soren का नाम नहीं लिया। इसमें आप समझें कि अगर राजनीतिक तौर पर देखें jharkhand को, तो जो शेड्यूल्ड ट्राइब यानी जनजातीय बहुल सीटें हैं, वहां पर bjp ने पिछले विधानसभा चुनाव में बहुत ख़राब प्रदर्शन किया था। और प्रधानमंत्री modi को पता है कि अगर सीधे hemant soren पर अगर वो निशाना साधेंगे तो उसका चुनावी नुकसान उन्हें हो सकता है। यही वजह था, वजह है कि उनका जो पूरा का पूरा आ, जो फोकस था वो india गठबंधन को क्रिटिसाइज करने के लिए था। ऐसा पहली बार नहीं है कि धार्मिक नारे लगाए जा रहे हैं हर चुनाव में, देश के गद्दारों को वगैरह वगैरह, इस तरीके के नारे लगते रहे हैं। बटेंगे तो कटेंगे की चर्चा हम कर चुके हैं, इसके जवाब में दूसरे कई और नारे दिए जा रहे हैं। महाराष्ट्र jharkhand में ये नारे हैं। मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ jharkhand में रैली कर रहे हैं, उन्होंने भी ऐसी ही कुछ बातें वहां पर कही हैं। तो अब jharkhand की जनता को तय करना है कि वो किसकी तरफ अपना फैसला देंगे। लेकिन अंत में एक बात हमें ज़रूर सोचनी समझनी होगी कि 10 साल बाद केंद्र में सत्ता में रही bjp को हर चुनाव में मुसलमान घुसपैठिए, बेटी उठा ले जाएंगे, बटेंगे तो कटेंगे के नारों की ज़रूरत क्यों पड़ती है। हमें देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।